नमस्कार दोस्तों, आपके साथ मैं हूं मुबशरा। दोस्तों, तो आप सभी जानते ही कि किस तरीके से मीडिया का स्तर गिरता जा रहा है। लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहे जाने वाले मीडिया ने आज खुद अपनी हैसियत किस कदर गिरा ली है, उसका जीता जागता उदाहरण जंतर मंतर पर देखने को मिला है। दोस्तों सोचिए जरा, देश के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले चैनल आज तक की सीनियर पत्रकार श्वेता सिंह, जो कि किसी वक्त में इन्हीं खिलाड़ियों के कारनामों पर ट्वीट करती थी, डिबेट करती थी और उनके साथ में खूब मजे से फोटो भी क्लिक कराती थी, आज उन्हें जरा सा भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो खिलाड़ी अपने हक के लिए सड़कों पर पड़े हुए हैं। इन्हीं गोदी पत्रकारों को कतई इस बात से मतलब नहीं है कि आखिर क्या इन खिलाड़ियों की समस्या है या क्या ये चाहते हैं, क्यों ये सड़कों पर अपना घर बार छोड़कर बैठे हुए हैं। लेकिन दोस्तों, सच ही कहा है किसी ने, जैसा बोओगे वैसा ही आप काटोगे भी। अब जब godi media ने सोच ही लिया है कि पिताजी को सलामी देने से वो पीछे नहीं हटने वाले, तो दोस्तों इसका खामियाजा भी उनको भुगतना पड़ेगा, जितने भी गोदी पत्रकार हैं। दोस्तों, स्टूडियो में बैठकर बहुत सारा चिल्लम चाट मचाने वाले यही पापा की परियां और godi media के गुल्लू एंकर जब फंस जाते हैं लोगों के बीच में तो क्या होता है, भारी भीड़ में फंस फंस जाती है पापा की परियां तो क्या होता है, तब इन्हें पता लगता है कि जिनको आप स्टूडियो में बैठकर गरियाते हो वो तुम जैसे गोदी पत्रकारों का क्या हाल कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसा ही आज तक के सीनियर पत्रकार श्वेता सिंह के साथ हुआ, जब मैडम जंतर मंतर पर चल रहे महिला कुश्ती पहलवानों के धरने को कवर करने पहुंच गई। दोस्तों, पिछले छह दिनों से जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन चल रहा है। देश की बेटियां और देश का भविष्य अपने हक के लिए अपना घर बार छोड़कर, अपने अपनों को छोड़कर सड़क पर बैठे हुए हैं। भूख प्यास सब तमाम परेशानियों के बीच वो सड़कों पर बैठे हुए हैं। लेकिन पिछले छह दिनों से यही godi media अनजान बना रहा है इस खबर से। कवर करना तो बहुत दूर की बात है, godi media इस खबर को तवज्जो देना भी जरूरी नहीं समझता या उसको देखना जरूरी नहीं समझा। अब हुआ क्या दोस्तों, मैडम को जंतर मंतर पर देखकर भीड़ गुस्से से तिलमा तिलमिला उठी और जोर जोर से godi media मुर्दाबाद के नारे भी लगाना शुरू कर दिए।
godi media, godi media, godi media, godi media. पहलवानों का ये संदेश जाति धर्म से ऊंचा देश, पहलवानों का ये संदेश।
हालांकि गुस्सा जो था लोगों में, जो वहां पर मौजूद थे, वो भीड़ सब जानती किस तरीके से गोदी एंकर्स, पापा की परियां, गुल्लू, जितने भी जिस तरीके से गंद बकते हैं और जिस तरह से जहर उगलते हैं, स्टूडियो में बैठकर चिल्लम चाट मचाते हैं, इन्हीं लोगों को गरियाते हैं और लोगों में आप आपस में किस कदर नफरत फैलाने का ये काम करते हैं, सब जानते हैं इनके बारे में। अब दोस्तों, जब आप पब्लिकली लोगों के बीच में पहुंचेंगे तो उसका क्या रिएक्शन होगा वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। साफ तौर पर इस बात से अंदाजा भी लगा सकते हैं कि किस तरह से लोगों के बीच में पहुंचना और लोगों को गुस्सा दिलाना कितना ज़्यादा इनको भारी पड़ गया। दोस्तों, पूरा टाइम ये पिताजी को सलाम ठोकने के चक्कर में इतना बिजी, इतना व्यस्त रहते हैं कि इनको फुर्सत नहीं कि ये किसी और टॉपिक पर बात कर ले, किसी और मुद्दे के बारे में बात करें, किसी और मुद्दे के बारे में दिखाएं, लोगों को बताएं, तमाम मुद्दे हैं दोस्तों। लेकिन इनका नंबर वन मुद्दा है कि पहले इनको प्रायोरिटी जो देनी है वो देनी है अपने पप्पा को, उसके बाद ही ये दूसरी चीज़ों को दिखाएंगी, बताएंगी। और अगर इनको नहीं मिलती फुर्सत तो इनके इनकी मर्जी, जो इच्छा है वो करें, क्योंकि लोकतंत्र का चौथा स्तंभ वो किसी टाइम पर कहा जाता था पत्रकारिता को, लेकिन अब वो बाकी रह नहीं गया है बिल्कुल भी, क्योंकि अब जो इनका मन करेगा वो आपको दिखाएंगे और आपको देखना भी पड़ेगा। दोस्तों, लोगों में गुस्सा, नाराज़गी जो जिस तरीके से थी वो तमाम मुद्दों को लेकर है, वो आप जानते हैं किस तरीके से नाराज़गी है। ये लोग एक शिकायत गंभीर जो आरोप लगा रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह पर, वो भाजपा का सांसद है। तो क्या दोस्तों इनकी बात, पहलवानों की बात सुननी नहीं चाहिए? अगर वो किसी चीज़ को लेकर कुछ बोलना चाह रहे हैं, कुछ कह रहे हैं, तो क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उनकी बात नहीं सुननी चाहिए? जैसे कि देश के जो खेल मंत्री हैं, खेल मंत्री राजमा चावल खाने में बिजी हैं, और दूसरी बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कि 10-12 दिन के लिए अपना बोरिया बिस्तर उठाकर पहुंच गए हैं कर्नाटक चुनाव लड़ने के लिए। तो दोस्तों, क्या मंत्रियों का सिर्फ यही काम रह गया? क्या देश के प्रधानमंत्री को काम शोभा देते हैं? देश की बेटियां सड़कों पर पड़ी हैं, देश का भविष्य सड़कों पर है, खुद के बच्चे कहाँ हैं और आपके बच्चे कहाँ हैं, वो आपको सोचने की सख्त ज़रूरत है, वो भी इस हाल में जब यहाँ पर अब ताज़ा खबर यही है कि जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट के दौरान दिल्ली पुलिस ने बिजली पानी सब कट कर दिया। वहाँ पर वहाँ पे लोग परेशान हैं, बेटियाँ परेशान हैं, हर एक बात सुनना तो बहुत दूर की बात है, आपकी बात पर बिल्कुल भी गौर भी नहीं दिया जा रहा है। दोस्तों, इस मुद्दे पर आप क्या कहें कमेंट में ज़रूर बताएं और ऐसे ही तमाम वीडियोज़ के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
godi media, godi media, godi media, godi media. पहलवानों का ये संदेश जाति धर्म से ऊंचा देश, पहलवानों का ये संदेश।